Subscribe करें अपने YouTube channel Medishan medicos को और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि ऐसे वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे।
हेलो गाइस, मैं Ishan husen और आप देख रहे हैं Medishan Medicos। आज मैं बात करने जा रहा हूँ bleeding gums के बारे में। ये लोगों में क्यों हो जाता है, क्या कारण होते हैं इसके और इसका क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए, तो यही सब जानेंगे अपने इस वीडियो में। तो मेरे वीडियो को पूरा देखें। तो सबसे पहले जान लेते हैं bleeding gums होता क्या है। दोस्तों, जब मसूड़ों से ब्लीडिंग होने लगती है तो इसी कंडीशन को मसूड़ों से खून आना या फिर bleeding gums बोला जाता है। मसूड़ों से खून आने का सबसे सामान्य कारण होता है दांतों पर प्लाक का जमा हो जाना। यदि नियमित रूप से ब्रश करने और दांतों के बीच फ्लॉसिंग यानी कि धागे से दांतों की सफाई, अगर इस प्लाक को हटाया नहीं जाता है तो ये प्लाक सख्त हो जाता है और टार्टर या फिर कैलकुलस में बदल जाता है, जिसे रेगुलर ब्रश करने से साफ नहीं किया जा सकता है। अगर आपके दांतों पर प्लाक जमा हो गया है तब आपको अपने डेंटिस्ट से संपर्क करना चाहिए और इसकी सफाई नियमित रूप से करानी चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो ये प्लाक आपके दांतों को कमजोर कर देगा, जिससे कि दांत ढीले पड़ने लगेंगे और मसूड़ों से ब्लड आने लगेगा, जिसे bleeding gums बोलते हैं। इसके और भी सामान्य कारण हो सकते हैं, जैसे कि दांतों की सफाई करते समय या फिर ब्रश करते समय जो लोग अच्छे तरीके से सफाई नहीं कर पाते हैं, उल्टा सीधे तरीके से सफाई करते हैं, तो उनके मसूड़ों पर खरोंच लग जाती है, कट्स आ जाते हैं, जिसकी वजह से भी ब्लीडिंग होने लगती है। जो लोग तंबाकू खाते हैं या फिर गुटखा खाते हैं या फिर ऐसी चीजें खाते हैं जिससे कि मसूड़ों पर घाव हो जाते हैं या फिर उनमें कट लग जाते हैं, जिसकी वजह से भी मसूड़ों से ब्लीडिंग हो सकती है। तो ये कुछ इसके कारण होते हैं जिसकी वजह से लोगों में bleeding gums हो जाते हैं। तो अब जान लेते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में, इसका क्या इलाज करना चाहिए। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है, ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही, तब आपको अपने डेंटिस्ट से संपर्क करना चाहिए या फिर नज़दीकी डॉक्टर के पास जाना चाहिए। अगर ज़्यादा समस्या नहीं है तब आप घर पर ही रहकर इसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। जैसे कि एक जेल आता है जिसको मेट्रोजिल डीजी बोलते हैं। एक जेल होता है जिसको उंगली पर लेके आपको धीरे से मसाज करनी होती है अपने दांतों की और मसूड़ों की। और इसके साथ में आपको विटामिन सी का सेवन करना चाहिए। जैसे कि टैबलेट आती है लिमसी 500 सौ एम जी की, इसकी एक गोली रोजाना एक हफ्ते तक लेनी चाहिए। और इसके साथ ही अगर दर्द हो रहा है या फिर मसूड़ों में सूजन आ गई है तो इसके लिए पेन किलर मेडिसिन ले सकते हैं। जैसे कि जीरोडॉल एसपी आती है, इसको आप सुबह शाम ले सकते हैं, जिससे कि सूजन कम होगी और दर्द भी कम होगा। और ब्लीडिंग रोकने के लिए इथमसाइलेट 500 सौ एम जी की एक गोली सुबह शाम नाश्ते के बाद दी जाती है, जिससे कि पेशेंट की ब्लीडिंग रुक जाती है। दोस्तों, घाव हो जाने की वजह से या फिर ब्लीडिंग होने की वजह से वहां पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने का खतरा ज्यादा रहता है, इसीलिए इस इन्फेक्शन को रोकने के लिए एंटीबायोटिक्स पेशेंट को डॉक्टर के द्वारा दी जाती हैं। एंटीबायोटिक्स जो सबसे ज्यादा लिखी जाती है डॉक्टर के द्वारा वो होती है एमॉक्सिसिलिन और पोटेशियम क्लैवुलनेट। जैसे कि मॉक्सिकाइंड सीवी आती है 625 एम जी की एक गोली सुबह शाम नाश्ते के बाद दे सकते हैं। और इसके साथ में मेट्रोजिल 400 एम जी की एक गोली सुबह शाम खाने के बाद देनी चाहिए। इतना ट्रीटमेंट देने के बाद bleeding gums की समस्या दूर हो जाती है, यानी कि मसूड़ों से खून आने की समस्या दूर हो जाती है और पेशेंट को काफी रिलीफ मिलता है। दोस्तों, नियमित सफाई करनी चाहिए और डेंटिस्ट को समय समय पर जरूर दिखा देना चाहिए अगर दांतों से संबंधित आपको समस्या रहती है। अगर आप किसी और बीमारी के बारे में या फिर किसी मेडिसिन के बारे में डिटेल में जानकारी चाहते हैं तब आप कमेंट करके बता सकते हैं। instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हैं और मैसेज कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा तो इस Video ko like करें। अगर चैनल पर ना है अभी तक subscribe नहीं किया है इसको subscribe जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे।